OnePlus 7 finally इंडिया में 4 जून से अविलेबल हो जाएगा लेकिन ऐसे मैं बहुत सारी लोगों को confusion भी create होने वाला है कि उनको OnePlus 7 खरीदने चाहिए या OnePlus 7 Pro तो मैं आप लोगों को बता दूँ कि अगर इंदोनों के बीच में मैं comparison करूँ तो वो चीज बायस नहीं है क्योंकि इंदोनों में बहुत जादा बड़े बड़े difference है और जो सबसे बड़ा difference है वो इसका price range है क्योंकि OnePlus 7 जो है आपको 33,000 रुपीज में मिल जाएगा और OnePlus 7 Pro जो है वो आपको 49,000 रुपीज से start होगा तो भाई price range में बहुत जादा difference है लेकिन फिर भी बहुत सारे लोग ये सोचेंगे कि यार जब हम OnePlus 7 खरीद रहे हैं तो थोड़े बहुत और पैसे add करके OnePlus 7 Pro को ही खरीद ले तो अगर आप इतना बड़ा amount जो है वो add कर रहे हैं तो इस वीडियो को आपको देखना बहुत जरूरी बन जाता है क्योंकि मैं आप लोगों को difference बताने वाला हूँ कि इन दोनों phone में क्या difference है और ये दोनों phone अपनी अपनी जग़े पे क्यों अच्छे है तो इस वीडियो में आपका सारा confusion में clear करने वाला हूँ और आप लोग confidently इन दोनों में से कोई भी phone को खरीद सकते हैं तो भाई इस वीडियो पर आप लोग बने रही है और सबसे important चीज अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो guys subscribe कर लिजे ताकि ऐसी वीडियो जो है वो मैं आप तक लेकर आता रहूँ तो मेरा नाम है नमन आप देख रहे हैं at techplusgadgets.com Let's get started तो OnePlus 7 पूरी तरीके से एक revised version होने वाला है OnePlus 60 का क्योंकि OnePlus 7 की जो design है वो same बिल्कुल OnePlus 60 की ही तरह होने वाली है अगर मैं उसके camera placement की बात करूँ, notch placement की बात करूँ सब कुछ जो है OnePlus 60 की तरह ही आपको मिलेगा लेकिन इसकी जो specification है वो काफी जादा अच्छी है OnePlus 60 की comparison में क्योंकि इसमें आपको Snapdragon 855 का OctaCore processor मिल जाएगा उसके साथ साथ इसमें आपको camera 48MP का Sony का camera मिल जाएगा और front camera आपको 13MP का मिल जाएगा इन्होंने battery में भी improvement किया लाएगा आपको इसमें 3700 mAh की battery मिल जाएगी तो भाई overall specification की बात करूँ तो OnePlus 60 से काफी अच्छी specification मिल रही है तो अगर मैं fact की बात करता हूँ तो OnePlus 7 जो है वो काफी अच्छा phone है उसका reason यहीं कि OnePlus एक ऐसी brand है अगर उसके previously अगर आप phone देखेंगे OnePlus 5, OnePlus 5T, 6, 6T तो इनके जो price range start होती थी वो करीब करीब 36,000-35,000 रुपे से start होती थी लेकिन OnePlus के इतिहास में यह पहला ऐसा phone है जिसका price 33,000 रुपीज से start है like उनके OnePlus 5 series के बात तो यह जो phone है आप 33,000 रुपीज से खरीच सकते है like 6GB RAM उसमें आपको मिल जाएगी और 128GB के internal storage मिलेगी और जैसे जैसे आप और आगे का variant लेंगे तो थोड़ा बहुत और price आपको change मिल जाएगा तो भाई अगर आपका budget 30,000 रुपे तक का है तो यह phone सबसे best है क्योंकि इसमें आपको camera भी अच्छा मिल रहा है और इसकी design वगरे भी जो है वो काफी अच्छी है तो अब बात कर लेते OnePlus 7 Pro की तो भाई OnePlus 7 Pro का जो price है वो 48,000 रुपीज से उपर ही है क्योंकि उसमें आपको 6GB की RAM और 128GB के internal storage दे रहे है तो जिनका budget 45,000 से उपर है तो वो लोग जो है OnePlus 7 Pro को खरी सकते है क्योंकि OnePlus 7 Pro में जो specification है वो काफी जादा बहतर है और Apple और Samsung के phones को पूरी तरीके से जो है competition दे रहा है क्योंकि इसमें आपको curved display मिल जाएगा OnePlus 7 Pro का जो display है सबसे best display इस time budget में है क्योंकि आपको 90Hz का smooth display मिलने वाला है उसके साथ इसमें आपको triple camera मिलेगा Snapdragon 855 का processor होने वाला है उसके साथ साथ इसमें 6GB RAM और 8GB, 12GB इस तरीके के variant आपको देखने को मिल जाएगे उसके साथ साथ इसमें आपको wrap charging मिलेगा like dash charging बहुत ही जादा अच्छा था उसका एक advanced version है wrap charging मैं charging के मामले में OnePlus मेरा favorite है क्योंकि मैं OnePlus 6 यूज़ कर रहा हूँ तो charging के मामले में मुझे कभी भी इस phone ने परिशान नहीं किया है उसके साथ साथ अगर मैं battery की बात करूए तो भाई अच्छा camera अच्छा display अच्छी battery सब कुछ आपको मिल रहा है लेकिन बहुत सारे मैंने ऐसे वीडियो देखी है YouTube पर जो इसके cons जो है जिसे like camera का camera के cons जो है वो भर भर के दिखा रहे है कि इसका camera अच्छा नहीं है यह नहीं है वो नहीं है क्योंकि मैं आप लोग को एक sample images दिखा देता हूँ तो यह OnePlus 7 Pro की बिल्कुल एक कह सकते है naked image है जो OnePlus 7 Pro के थुरू ली गई है तो image की quality बगरे काफी अच्छी है लग आपको 45,000 रुपे में यह phone मिल रहा है तो काफी अच्छी specification के साथ यह phone मिल रहा है तो आप लोग confusion में बिल्कुल भी ना पड़े क्योंकि 30,000 तक अगर आप phone ले रहा है तो OnePlus 7 खरी दिए अगर आपका budget 50,000 रुपे तक का है तो OnePlus 7 Pro खरी लिजे क्योंकि दोनों phone अपनी अपनी जगे में काफी अच्छे हैं काफी flagship पूरी तरीके से flagship phone आपको मिल रहा है I hope आप लोग को यह video अच्छी लगी हो अगर अच्छी लगी हो तो please इस video को एक like ज़रूर दीजिए और हमारे comment section में यह बताईए कि आप अगर इन दोनों में से कोई सा phone खरीते हैं तो कौन सा phone खरी देंगे वन प्लस सेवन खरी देंगे या वन प्लस सेवन प्रो खरी देंगे ताकि इससे हमें यह पता पढ़ जाएगा कि भाई कौन से phone की ज़्यादा value है आज की time पे market में तो मिलते हैं next video में तब तक के लिए bye bye take care and peace